Hello, welcome students. Today we are starting part 2 of chapter 3 Election and Representation. तो उस अभी तक आपने देखा कि किस तरीके से इलेक्शंस को फ्री एंड फेयर करने के लिए आपके सेट ऑफ रूल्स की नीड होती है और किस तरीके से उनको अप्लाई किया जाता है, क्या-क्या बेसिक राइट्स दिए हैं सिटीजन्स को कि इलेक्शंस को प्रॉपर तरीके से किया जा सके और किस तरीके से आपके सिस्टम्स होते हैं। एक होता है आपका एफ पी टी पी सिस्टम और दूसरा होता है पी आर सिस्टम। तो इंडिया ने आपका एफ पी टी पी सिस्टम ही क्यों लिया, वो उन्होंने क्यों एडॉप्ट किया, उसको समझने के लिए आप एक थोड़ा सा एक डिटेल में जाएंगे तो आपको समझ में आएगा कि अगर आप पीआर सिस्टम की बात करें और अगर आप एफ पी टी पी सिस्टम की बात करें तो ये अलग-अलग कंट्रीज़ में आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि अगर आप बात करें इंडिया की, तो इंडिया जो है वो बहुत बड़ी एक कंट्री है, ठीक है, जिसमें कि पीआर सिस्टम अप्लाई, अप्लाई करना बहुत डिफ़िकल्ट हो जाएगा, क्योंकि हमारे यहाँ पर एक तो जोग्राफिकल एरिया और उसकी जो डाइवर्सिटीज़ होती हैं वो बहुत डिफरेंट होती हैं, ठीक है ना। उसके बाद जो पॉपुलैरिटी होती है जो भी लीडर्स की, उससे हिसाब से हमारे यहाँ पे जो इलेक्शंस मेनली आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। और जो हमारा एफ पी टी पी सिस्टम है वो इतना सिंपल है कि एक कॉमन जो वोटर होता है वो उसको आराम से समझ सकता है, भले उसको वो इलेक्शंस के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन ना हो। तो ये चीज़ आपको समझनी चाहिए कि जो एफ पी टी पी सिस्टम है बहुत सिंपल होता है कि फाइव कैंडिडेट्स हैं, जिसको वोट मिलेगा वो वहाँ पे आपका रिप्रेजेंटेटर चुना जाएगा। तो ये बहुत सिंपल तरीका है और आइडियोलॉजी है जिसको कि बिना उसके पॉलिटिकल नॉलेज और एक्सपीरियंस के भी वो आसानी से समझ सकता है, ठीक है ना। There is also a clear choice represented to voters at the time of elections. Voters have to simply endure a candidate or a party while voting. तो ये तो सिंपल होता है कि वो इंडोर्स करते हैं कि किस व्यक्ति को वो चुनेंगे, किसको वो सपोर्ट करेंगे, किस पार्टी को वो सपोर्ट करेंगे। तो ये उनके लिए बहुत सिंपल हो जाता है क्योंकि सेपरेट पार्टीज और कैंडिडेट्स उनको देखने को मिलते हैं। Depending on the nature of actual politics, voters may either give great importance to the party or to the candidate or balance the two. तो क्या होता है कि कई बार आपको पता है कि हमारे यहाँ पे आपकी जो पॉलिटिक्स है या जो आपकी जो पा-, पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं या जो कैंडिडेट्स हैं, कई बार लोग पार्टी को देखकर वोट देते हैं कि हम इस पार्टी को ही वोट देंगे। कई बार क्या करते हैं लोग कैंडिडेट को वोट करते हैं कि हमें तो ये व्यक्ति बहुत अच्छा काम करता है तो हम इसी व्यक्ति को वोट देंगे, चाहे वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का हो। तो हमारे इस सिस्टम में दोनों को एक तरीके से बैलेंस इंपॉर्टेंस दी जाती है, चाहे वो पॉलिटिकल पार्टी हो या वो कैंडिडेट हो, ठीक है ना। The F P T P system offers voters a choice not simply between the parties but specific candidates. तो एफ पी टी पी में मैंने आपको अभी पहले भी बताया था, उनको एक चॉइस मिल जाती है कि पांच कैंडिडेट हैं, उन पांच में से आप किसको बेटर समझते हैं आप उसको वोट दे सकते हैं। बट पीआर में क्या होता है कि पीआर सिस्टम में तो केवल पार्टी को वोट देना है, आपके पास दो पार्टी हैं, आपको इसको वोट देना है या तो उसको वोट देना है, कैंडिडेट्स तो आपके पास है ही नहीं, ठीक है ना।
तो इसमें क्या होता है कि there is no one representative who represent and is responsible for one locality. तो अब अगर आप पीआर की बात करें तो मैंने बताया आपने पार्टी को वोट दिया, बट आपके पास तो लोकल कोई रिप्रेजेंटेटिव है ही नहीं जो आपके लिए रिस्पॉन्सिबल होगा या आपके किसी भी काम के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, ठीक है ना। The constituency based system like the FPTP are voters know how their own representative is and can hold him or her accountable. और एफ पी टी पी में मैंने आपको बताया था, अगर आपके जो लोकेलिटी का अगर कोई व्यक्ति है या आपके स्टेट का या आपके डिस्ट्रिक्ट का या आपके एरिया का कोई भी रिप्रेजेंटेटिव है तो उसका आप अकाउंटेबल बना सकते हो, जिम्मेदार बना सकते हो अगर वो कोई भी आपके काम को या रिप्रेजेंटेशन को प्रॉपर तरीके से नहीं चलाता है, ठीक है ना। अब अगला टॉपिक आपके पास रिजर्वेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसीज। अब किस तरीके से रिजर्वेशन किया जाता है कॉन्स्टिट्यूएंसीज में, जिस जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी में आपने देखा होगा, कई बार आपने सुना होगा कि वहाँ पे एससी या ओबीसी के लिए आपका रिजर्वेशन है, या आपकी जो बैकवर्ड क्लास ट्राइब्स हैं उनके लिए आपके पास है, या ओबीसीज़ के आपके पास ट्राइब हैं, कई बार वुमेंस के लिए आपके लोकल इलेक्शंस में सीट रिजर्व होती है। तो वो किस तरीके से होता है, क्यों वो दिया जाता है, उसको हम इसमें डिस्कस करेंगे। चलिए, We have noticed that in the FPTP election system, the candidate who secures the highest votes in a particular constituency is declared elected. ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जो भी हाईएस्ट नंबर ऑफ वोट्स लेता है किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी में वो इलेक्टेड होता है। This often works to the disadvantage of smaller social groups. This is even more significant in Indian social context. अब आपको पता है, अगर आप इससे क्या बार क्या होता है कि जिसका पावरफुल ज़्यादा होगा, जो ज़्यादा फेमस होगा वो क्या होगा, और जिसकी मेजोरिटी होगी उसे आसानी से ज़्यादा वोट मिल जाएंगे, और जो आपका स्मॉल सोशल ग्रुप्स होंगे उनको प्रॉपर अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल पाएगी अपना रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट करवाने के लिए, ठीक है ना। We have had a history of caste based discrimination. In such a social system, the FPTP electoral system can mean that the dominant social groups and caste can win everywhere and the oppressed social groups may continue to remain unrepresented. तो कई बार क्या होगा कि जो आपका एफ पी टी पी सिस्टम है उसमें कई बार ये भी हो सकता है कि जो मेजोरिटी में हो, जो पावरफुल हो, वो हर बार आपका जीतते रहें, वो हर बार या हर जगह पे जीत जाएं, और जो आपके सोशल या बैकवर्ड क्लासेस के लोग हैं उनको कहीं पे भी आपका रिप्रेजेंटेशन ना मिले, ठीक है ना। तो हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स थे वो इस डिफ़िकल्टी को जानते थे, तो उन्होंने क्या किया, इसको फेयर बनाने के लिए रिप्रेजेंटेशन को या जो सोशल बाकी ग्रुप्स हैं उनको सही प्रॉपर तरीके से रिप्रेजेंटेशन देने के लिए उन्होंने क्या किया, तो वो जो इशू था वो डिबेट किया गया इंडिपेंडेंस से पहले भी ब्रिटिश गवर्नमेंट के साथ, और उन्होंने क्या कहा कि उस टाइम पे उन्होंने सेपरेट इलेक्टोरेट्स उन्होंने वहाँ पे इंट्रोड्यूस करने का मतलब समझा। और इस मतलब से क्या हुआ, जो आपका सेपरेट इलेक्टोरेट का मतलब क्या था, द इलेक्टिंग और or representative form of a particular community, only those voters would be eligible to belong to a community. तो उन्होंने कहा कि जो पर्टिकुलर आपका रिप्रेजेंटेटिव होगा वो एक पर्टिकुलर किसी एरिया से या कम्युनिटी के वोटर्स ही उसको वोट करेंगे। In the constituent assembly many members expressed a fear that this will not suit our purpose. तो उससे क्या हुआ कि जब ये डिस्कस किया गया आपका कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, तो उनको लगा कि ये जो आपका तरीका है इससे प्रॉपर तरीके से आपकी प्रॉब्लम को सोल्यूशन नहीं मिल पाएगा, ठीक है ना। It was decided to adopt the system of reserved constituencies. तब उसके बाद क्या एक डिसीजन लिया गया कि जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है उन्हीं कॉन्स्टिट्यूएंसीज को रिजर्व कर दिया जाए किसी पर्टिकुलर कैंडिडेट या किसी सोशल ग्रुप के लिए, ठीक है ना। In this system all voters in a constituency are eligible to vote, but the candidate must belong to only a particular community or social section for which the seat is reserved. अब ठीक है, आपकी सपोज एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है, वो किसी ओबीसी के लिए अगर रिजर्व की गई है तो वोट तो सब लोग दे सकते हैं, बट उसका जो कैंडिडेट जो नॉमिनी होगा या जो कैंडिडेट वहाँ पे इलेक्शन लड़ रहा होगा वो किस सोशल ग्रुप से होगा, वो ओबीसी के बैकग्राउंड से होगा या वो एससी के बैकग्राउंड से होगा या एसटी बैकग्राउंड से होगा। बट वोट की जो पावर है वो कोई भी दे, जर्नल वाला भी वो ओबीसी को वोट दे सकता है, कोई भी किसी को भी वोट दे सकता है, बट जो आपके कैंडिडेट्स होंगे इलेक्शन में जो लड़ रहे होंगे वो उस सोशल पर्टिकुलर ओबीसी या किसी भी एक ग्रुप से होगा, ठीक है ना। There are certain social groups which may be spread across the country. अब आपको पता है डिफरेंट सोशल ग्रुप्स आपकी कंट्री में देखने को आपको मिलते हैं और वो पूरी कंट्री में धीरे धीरे आपको छोटे छोटे रूप में कहीं ना कहीं देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। In a particular constituency the members their numbers may not be sufficient to be able to influence a victory of a candidate. However, taken across the country, they are a significant sizable group. To ensure their proper representation, a system of reservation becomes necessary. अब ठीक है, अब वो ये कहना चाह रहे हैं कि सपोज किसी पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंसी में उनके अगर जो वोटर्स हैं उस पर्टिकुलर कास्ट के, तो वो बैकवर्ड कास्ट के या किसी भी अदर कास्ट के, तो वो इतने ज़्यादा नहीं होंगे कि वो उसको विक्ट्री दिला सकें कैंडिडेट को। तो इसीलिए उन्होंने क्या किया, एक फिक्स कर दिया गया कि ये कॉन्स्टिट्यूएंसी आपकी ओबीसी के लिए ही है, क्योंकि अगर आप नॉर्मल कर दोगे और ओबीसी का कैंडिडेट अगर वहाँ पे इलेक्शन लड़ता भी है तो नॉर्मली जो ओबीसी होंगे किसी एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में वो कम होंगे या एसटी होंगे वो कम होंगे, तो अगर सारे एसटी मिलके भी वोट देंगे तो वो नहीं जीत पाएगा नॉर्मल कंडीशन में। बट अगर वो कॉन्स्टिट्यूएंसी रिजर्व है केवल ओबीसी के लिए, तो हर पार्टी का कौन कैंडिडेट इलेक्शन लड़ रहा होगा, ओबीसी। तो अगर कोई भी जीत के आएगा किसी भी पार्टी का तो वो रिप्रेजेंटेटिव किसको करेगा, ओबीसी से। तो समझ में आ गया आपको ये क्यों आपका रिजर्वेशन जो कॉन्स्टिट्यूएंसी को दिया गया, ये क्यों किया गया, ठीक है ना।
The Constitution provides for reservation of the seats in the Lok Sabha and state legislative assemblies for the scheduled caste and scheduled tribes. This provision was made initial for a period of 10 years and as a result of successive constitutional amendments, it has been extended up to 2020. The parliament can take a decision further extended, then the period of reservation expires. The number of seats reserved for both of the, these groups is, is in proportion to their share in the population of India. Of the 543 elected seats in the Lok Sabha, 84 are reserved for the scheduled caste and 47 are reserved for the scheduled tribes as on 1 September 2012. तो आप देख सकते हैं आपको उनको कहाँ कहाँ आपको लोकसभा हो गया, स्टेट लेजिस्लेचर हो गया, आपके हर जगह में उनको क्या है आपका एससी और एसटी को रिजर्वेशन दिया गया है सीट्स का, जो कि पहले 10 साल के लिए था उसको फिर 2020 तक एक्सटेंड कर दिया गया और पार्लियामेंट चाहे तो उसको और भी आगे एक्सटेंड कर सकती है। और आपको अगर 543 सीट्स की बात करें लोकसभा में तो उसमें से 84 जो सीट्स हैं वो रिजर्व्ड हैं आपके शेड्यूल्ड कास्ट के लिए और 47 रिजर्व्ड हैं आपके शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए 2012, 1 सितंबर 2012 के हिसाब से, ठीक है ना। अब नेक्स्ट टॉपिक है आपके पास फ्री एंड फेयर इलेक्शंस। ये हमने अब पहले भी थोड़ा सा डिस्कस किया था, फिर भी थोड़ा और करेंगे, देखेंगे और उसमें डिटेल में चलते हैं। The true test of election system is ability to ensure free and fair electoral. The true test of any election system is its ability to ensure a free and fair electoral process. तो किसी भी एक इलेक्शन सिस्टम की एबिलिटी किससे पता चलती है कि वो कितना अच्छा और एक फेयर आपका इलेक्शन प्रोसेस को करवाता है, जो उनका इलेक्टोरल प्रोसेस है उसको कितने अच्छे तरीके से बिना किसी के दबाव में उसको वो प्रोसेस करता है, ठीक है ना। It was meant democracy to be translated into reality on the ground. It is important the election system is impartial and transparent. Obviously हमने पहले भी डिस्कस किया है कि जो आपका इलेक्शन सिस्टम है वो बिल्कुल बिना पक्षपात का और बिना किसी भेदभाव के होना चाहिए, उनका जो ट्रांसपेरेंसी है उनके बीच में होनी चाहिए, ठीक है। जो नियम कानून है वो सबके लिए एक जैसे होने चाहिए, ठीक है ना। The system of election must also allow the aspirations of the voters to find legitimate expression through the electoral results. तो अब ऐसा भी इलेक्शन सिस्टम होना चाहिए जिससे कि जो एस्पिरेशंस हैं, जो भी आपके इच्छाएँ हैं आपकी जो वोटर्स की, वो उनको लेजिटिमेट कर सके। लेजिटिमेट मतलब जिनको कानूनी तरीके से वो अपने जो भी इच्छा है उनकी कानूनी तरीके से उसको वो डील कर सके, तो ये उनके पास पावर होनी चाहिए, ठीक है ना। अब उसके लिए क्या-क्या बनाया गया है, उसके लिए आपके पास universal franchise and the right to contest आपके पास है। आपको पता है ना, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज आपने पहले भी पढ़ा है कि अबव द 18 ईयर्स और 18 वाले जितने भी हैं आपके, अ, लोग होते हैं वो आपके क्या कर सकते हैं, इलेक्शन में आपका वोट डाल सकते हैं। Then there is a limit to contest in the election also, ठीक है। चलिए सबको डिस्कस कर लेते हैं।
अब हमें पहले से पता है कि the democratic elections required that the all adult citizens of country must be eligible to vote in the elections. Okay, this is known as a universal adult franchise. In many countries citizens had to fight long battles with the rulers to get the right. In many countries women would get this right very late and only after struggle. तो आपने ये सारी चीज़ें हमने पहले भी डिस्कस करी हैं कि कई कंट्रीज़ में क्या है, बहुत लॉन्ग टाइम के बाद आपको वहाँ पे स्ट्रगल देखने को मिला, लॉन्ग स्ट्रगल देखने को मिला वोट्स के लिए। उसके बाद आपके वुमेंस का जो रिप्रेजेंटेशन का या वोट की जो पावर थी वो बहुत कम कंट्रियों में थी, उनके लिए भी बहुत लंबा स्ट्रगल उनको करना पड़ा वुमेन रिप्रेजेंटेशन के लिए, ठीक है ना। One of the important decision of the framers of the Indian constitution was to guarantee every adult citizen in India the right to vote. तो ये सबसे बढ़िया चीज़ करी जो भी आपके कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वाले थे इंडिया के, जो इन्होंने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बनाया कि उन्होंने गारंटी दी कि जो भी आपके एडल्ट सिटीजन होंगे उनको अधिकार होगा उनके एक वोट देने का, ठीक है, वो चाहे वो किसी को भी दें, तो उनका राइट टू वोट उनको उन्होंने वहाँ पे इंश्योर किया, ठीक है ना। अगर हम बात करें अब 1989 की, तो एडल्ट इंडियन का मतलब कौन था उस टाइम तक, जो इंडियन सिटीजन अबव 21 ईयर्स एज के हों। तो यहाँ पे कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि जो आपका 21 से 18 एज किया गया वो कब किया गया, तो 1989 में इसको दोबारा से कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट किया गया और उसके बाद 1989 के बाद जो आपके जो एलिजिबिलिटी जो क्राइटेरिया था एडल्ट फ्रेंचाइज का वो 18 इयर्स हो गया। तो जो 18 साल के थे वो लोग क्या हो जाते हैं, अब एलिजिबल हो जाते हैं आपके वोट्स के लिए, ठीक है ना। This is the consistent with the principle of equality and non-discrimination that we studied in the chapter on rights. Many people thought and many think so today the given the right to the vote is everyone irrespective of education qualification was not right. तो मतलब अभी भी कई बार ये लगता है कि जो राइट टू वोट है, कई लोग ऐसे सोचते हैं कि वो सबके पास नहीं होना चाहिए था, क्योंकि कई बार की जो उनकी क्वालिफिकेशन है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन के हिसाब से वो राइट होना चाहिए था, कई लोग ये सोचते थे उस टाइम पे भी, ठीक है ना, और अभी भी कई लोग ये सोचते हैं, ठीक है। But the constitution makers had a firm belief in the ability और worth of all adult citizens as equal in matter of deciding what is good for society. But जो आपके फ्रेमर्स थे कॉन्स्टिट्यूशन के, उन्होंने आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन के हिसाब से नहीं सोचा, उन्होंने सोचा हर एक एडल्ट को यह अधिकार है कि वो अपनी सोसाइटी के लिए अच्छाई और बुराई को समझ सके और अच्छाई को चुनने का उसके पास एक राइट होना चाहिए, ठीक है ना। What is true to right to vote is also true to right to contest election. अब जिस तरीके से आपने राइट टू वोट के लिए ये सब कुछ समझा, उसी तरीके से आपके पास सारे राइट्स हैं। राइट टू कॉन्टेस्ट, किसी भी कॉन्टेस्ट करना या पार्ट करना, आप खुद को रिप्रेजेंटेटिव बनाना चाहते हो तो उसके लिए भी उस तरीके से आपके राइट्स हैं। All citizens have right to stand for election and become the representative of the people. Clear हो गया? आपके पास राइट है, आप अपना खुद रिप्रेजेंटेटिव बनना चाहते हैं तो आप उसमें पार्ट कर सकते हैं। There are different minimum age requirements for contesting elections. For example, in order to stand in Lok Sabha the assembly election in the candidate must be at least 25 years old. तो आप अगर लोकसभा में पार्टिसिपेट करना है रिप्रेजेंटेशन के लिए तो आपकी एज क्या है, 25 एटलीस्ट होनी चाहिए। There are some other restrictions also. अब कुछ और रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, जैसे कि for instance there is a legal provision that a person who has undergone imprisonment for 2 or more years for the same offense is disqualified from contesting elections. अगर कोई भी व्यक्ति किसी एक ही ऑफेंस के लिए दो या दो से बार ज़्यादा बार आपको उसको जेल गया हो तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाता है, ठीक है। But there are no restrictions in income, education और क्लास और जेंडर और the right to contest elections. तो इन चीज़ों में कोई भी आपकी बाउंडेशन या रिस्ट्रिक्शन नहीं है। अगर आप किसी भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन से आते हो, कोई भी क्लास हो, जेंडर हो, कितनी भी आपकी इनकम हो, उससे आपका कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है, ठीक है। In this sense our system of election is open to all citizens. तो इससे हमें ये समझ में आता है कि जो हमारा इलेक्शन सिस्टम है वो सबके लिए खुला हुआ है। अब है अगला टॉपिक, इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन। अब इसमें आप देखेंगे कि जो सेवरल एफर्ट जो हमारे देखे जाते हैं इंडिया में कि जिस तरीके से इलेक्शन सिस्टम को फ्री और फेयर बनाया जा सके, तो उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट क्या है? तो सबसे इम्पॉर्टेंट है आपका जो इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन बनाया गया है। मतलब वो किसी भी गवर्नमेंट, किसी भी के अंडर नहीं आता है इलेक्शन कमीशन, वो खुद की एक, एक ब्रांच है जो उस पूरे चीज़ को या कंडक्ट करवाती है इलेक्शन को, या मैनेज कराती है, या सुपरवाइज करती है, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं आर्टिकल 324 के फर्स्ट पार्ट के। तो मतलब कोई भी जो आपके इलेक्शंस हों, चाहे वो आपके पार्लियामेंट के हों, लेजिस्लेचर के हों, आपके कोई भी जो ऑफिसर्स होते हैं जो आपके प्रेसिडेंट या वाइस प्रेसिडेंट के अंडर आते हैं, तो उन सबको किसके थ्रू एक तरीके से कमीशन होके जाना पड़ता है, आपका इलेक्शन कमीशन के थ्रू उनको जाना पड़ता है। और उसकी पावर किसने की दी गई है, उनको कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा दी गई है, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं कि जो आपका इलेक्शन कमीशन इंडिया है वो क्या फंक्शंस करते हैं, उनके क्या रोल हैं, ठीक है ना। सबसे पहले बात करें, it supervise the preparation of up to date voters list. सबसे पहले तो पूरे कंट्री में एक वोटर लिस्ट बनाई जाती है जो कि अपडेटेड होती है। It makes every effort to ensure that the voter list is free of errors like non existing of the names of registered voters और existence of the names of the those non eligible और नॉन एग्जिस्टेंट। तो ये सारी चीज़ उसमें लिस्ट बनाई जाती है कि कितने लोग उसमें अभी लिस्ट में हैं, कितने लोगों के नाम उसमें ऐसे हैं जो अभी एग्जिस्ट नहीं करते हैं। तो वो सारी चीज़ उनको हटाकर उसको रिमूव कर कर एक अपडेटेड लिस्ट बनाई जाती है। It also determines the timing of elections and prepares the election schedule. The election schedule includes the nomination of elections date from which nominations can be filled, last date for filling nomination, last date of Scrutiny, last date of withdrawal, date of polling and date of counting and declaration of result. तो ये सारी चीज़ें जो भी अभी मैंने बोली ये कहाँ से पास होके आती हैं? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इन चीज़ों को डिसाइड करता है, ठीक है ना। और देखते हैं और क्या काम करता है आपका election commission. During this entire process, the Election Commission has the power to take decisions to ensure a free and fair poll. It can postpone or cancel the election in the entire country or a specific state or constituency on the grounds of that the atmosphere is vitiated and therefore a free and fair election may, may not be possible. तो ये भी वो डिसाइड करते हैं कि अगर कोई भी प्रॉब्लम है, किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात करें या किसी स्टेट की बात करें या पूरी कंट्री की बात करें, विशिएटेड का मतलब होता है कोई भी गड़बड़ उनको देखने को अगर मिलती है कि आप उससे आप फ्री और फेयर इलेक्शन नहीं कराना पॉसिबल है अब, तो वो क्या कर सकते हैं, कैंसिल भी कर सकते हैं आपके पूरे इलेक्शन प्रोसेस को, ठीक है ना। The commission also implements a model code of conduct for parties and candidates. तो कमीशन क्या करती है, कुछ रूल भी करती है, कुछ मोड ऑफ कंडक्ट मतलब एक सेट ऑफ रूल्स होती है कि क्या कैंडिडेट कर सकता है, कोई भी पार्टी कर सकती है, इन ये चीज़ उनको नहीं करनी है, ये सारी चीज़ें डिसाइड करती है कमीशन, ठीक है ना। It can order a pre-poll in a specific constituency. It can also order a recount of votes when it feels that the counting process has not been fully fair and just. तो आप समझ गए, वो प्री पोल भी करवा सकते हैं किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में और रिकाउंटिंग भी करा सकते हैं वोट्स की अगर उनको लगता है कि कोई भी गड़बड़ी काउंटिंग में की गई है, ठीक है ना। Election Commission accords recognition to political parties and allot symbols to each of them. ये आपने लास्ट ईयर टेंथ में ही पढ़ा था कि इलेक्शन कमीशन क्या करता है, पॉलिटिकल पार्टीज को रिकॉग्नाइज करता है और उनको स्पेसिफिक सिंबल्स दिए जाते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये समझाना चाह रहे हैं कि जो आपका इलेक्शन प्रोसेस, जो कमीशन होता है, उनके पास जो स्टाफ होता है वो बहुत लिमिटेड होता है, तो वो किस तरीके से इतना बड़ा आपका इलेक्शन को ऑर्गेनाइज करा लेते हैं, क्योंकि वो जो आपका एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी होती है हमारी, जो मशीनरी है कंट्री के अंदर, वो उनके साथ कंट्रोल करती है, वो उनके ऊपर उनको डायरेक्शंस देती है, उनको वो एडमिनिस्ट्रेट करती है, जितने भी ऑफिसर्स आपके एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट में होते हैं, और उस तरीके से वो पूरे इलेक्शन प्रोसेस को कंट्रोल करते हैं, ठीक है ना, चाहे वो किसी भी कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर क्यों ना हो, ठीक है ना। तो इलेक्शन कमीशन आपने देखा कि किस तरीके से इंडिया के अंदर इमर्ज हुआ, किस तरीके को यूज़ किया आपने फेयर इलेक्शंस करवाने के लिए, ठीक है, किस तरीके से जो आपका कोई भी पार्शियलिटी वहाँ पे ना हो, ठीक है ना, जो भी आपके सोशल ग्रुप्स हैं उन हर एक ग्रुप्स को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिल सके, इन सब के लिए इलेक्शन कमीशन ने काम किया, ठीक है ना। ये देखते हैं, no system of election can be perfect. तो यही मैंने बात की कि कोई भी सिस्टम क्या है वो परफेक्ट नहीं हो सकता, उसमें कुछ ना कुछ कमियां होती हैं जो आपको समय के साथ देखने को मिलती हैं, तो उनको हमेशा क्या किया जाता है, रिफॉर्म किया जाता है। और जो आपका इलेक्शन कमीशन होता है उसके सामने बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं और सामने भी आते रहते हैं, चाहे वो पॉलिटिकल पार्टीज़ के थ्रू हो या आपके सोशल ग्रुप्स हो या कोई भी स्कॉलर्स होते हैं, वो उन इश्यूज़ को उठाते हैं और इलेक्शन कमीशन के पास वो इश्यूज़ पहुंचते हैं जिसको वो अपना प्रोसेस में लेते हैं, उस प्रोसेस को वो अप्लाई करते हैं जिससे कि इलेक्शंस को और अच्छे तरीके से फ्री और फेयर करके उसको मैक्सिमम किया जाए कि भाई ये प्रॉब्लम अब आगे ना हो और उससे और स्ट्रॉन्ग आपका जो इलेक्शन प्रोसेस है उसको बनाया जाता है। अब कुछ ऐसे कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं जो डिस्कस किए गए हैं इस चैप्टर में, देखिए चलो उनको बात कर लेते हैं। जैसे कि our system of election should be change from the F P T P to some variant of P R system. कई बार ये भी डिस्कस होता है, कई बार आपको भी लगता है कि यार पी आर सिस्टम ज़्यादा बेटर है, कईयों को ये लग सकता है, ठीक है ना। This would ensure the parties get seats as per as possible in proportion to the votes they get. तो उससे क्या हो जाए कि, कि भाई अगर आपको 50% वोट्स मिले हैं तो उन 50% वोट का ही आपको सीट मिलेगा, 50% आपके पार्लियामेंट में या आपके असेंबली में। क्लियर हो गया? तो कई बार ये भी एक देखने को डिस्कशन किया जाता है। दूसरा है कि there should be a special provision to ensure that at least one third women are elected to the parliament and assemblies. तो ये भी कई बार डिस्कशन किया जाता है कि ये होना चाहिए। और आपको पता है वुमेंस के रिप्रेजेंटेशन के लिए बहुत बार बिल को उठाया गया है असेंबलीज में, पर वो अभी तक पास नहीं हो पाया है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है, there should be a strict provisions to control the role of money in electoral politics. तो जिस तरीके से आप जानते हैं पैसे का यूज़ किया जाता है, बड़े-बड़े जो बिजनेसमैन होते हैं या जो पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं वो किस तरीके से इन दोनों मिलकर आपका पैसे का यूज़ करते हैं, तो ये भी आपका बंद होना चाहिए, ठीक है। The election expenses should be paid by the government out of a special fund. तो उसको ये क्या कह रहे हैं कि एक स्पेशल फंड होना चाहिए, उसी फंड से आपका जो भी आपका एक्सपेंडिचर है इलेक्शंस का वो उसी फंड से होना चाहिए। ये नहीं कि आप ओपन है, कहीं से भी आप कोई भी आपको डोनेट कर रहा है, कुछ भी आप खर्च कर रहे हैं, ठीक है ना। स्पेशल फंड होना चाहिए और वो फंड केवल इलेक्शन के एक्सपेंस के लिए ही होना चाहिए। तो कोई भी ऐसा कैंडिडेट जिसमें कोई भी केस चल रहा हो तो उसको एक तरीके से बैन कर देना चाहिए, उसको परमिशन नहीं होनी चाहिए इलेक्शन लड़ने की, चाहे उसका केस आपका कोर्ट में अभी चल ही क्यों ना रहा हो, ठीक है ना। दूसरी बात, जैसे नेता लोग कहीं पे कैंपेन करने जाते हैं, वहाँ पे अपना भाषण देते हैं, तो वो क्या करते हैं, उस स्पीच में वो लोग कास्ट या किसी रिलीजन को फोकस करते हैं, तो वो बिल्कुल बैन होना चाहिए। एक ऐसा फंक्शन एक रेगुलेट होना चाहिए जिससे कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके जो भी फंक्शंस हैं वो बहुत ट्रांसपेरेंट हो, सबको पता हो कि वो क्या कर रहे हैं, और वो बहुत डेमोक्रेटिक होना चाहिए। जनता से पूछ के या लोगों से, उनके जो रिप्रेजेंटेटिव हैं सबसे डिस्कशन के बाद ही वो चीज़ होना चाहिए। तो ये सारे कुछ ऐसे पॉइंट्स थे जो कि एक तरीके से डिस्कशन में हैं कमीशन के पास, जो कि अक्सर देखने को मिलते हैं। तो देखा आपने किस तरीके से आपके इस चैप्टर में इलेक्शंस के बारे में उनको फ्री और फेयर करने के लिए बात की गई, कैसे सेट ऑफ रूल्स के बारे में हमने बात की, दूसरे एफ पी टी पी सिस्टम की हमने बात की, पी आर सिस्टम की हमने बात करी, कमीशन के बारे में हमने बात किया किस तरीके से वो रेगुलेट करता है, कंट्रोल करता है। फिर हमने इलेक्टोरल जो आपके रिफॉर्म्स थे उनकी भी हमने बात करी कि किस तरीके से रिफॉर्म्स होने चाहिए, जो कि बहुत ज़रूरी है आपके एक इलेक्शन सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए, ठीक है। तो जल्दी हम मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक आप नोट्स बनाइए इन चैप्टर्स के, आप उनको रख सकते हैं, आप नीचे कमेंट भी कर सकते हैं आपका कोई भी क्वेश्चन हो, ठीक है।